अज भारत के हर गाउं से आवाज उठाती है दारी अज भारत के हर गाउं से आवाज उठाती है नारी बाधिनिकी ये नहार सुनकर कंपित है दुनिया सारी छोशित पीडित और उबेचित सदियों तक अन्याय सहे नारी जीवन कखा व्यथा कि मोर रहे ना कुछ भी कहे मैल हो रही तद के मन के निर्बल जन की धार बहे नारायन का रूप कहा और खहा ये अबला बेचारी बाधिनिकी ये नहार सुनकर कंपित है दुनिया सारी हाँ देखते हैं क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या है लगता है गाड़ी खाना बहुए क्या हुआ क्या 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 साहब इसका बाश्पम काम ने कर रहा है मैं आपको वहाँ सद्दर दाल के देता हुआ वहाँ बैटो मैं मेकानिक को ले आना पड़ेगा चीक है आओ वहाँ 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 क्या क्या वहाँ कितनी अच्छी और शान जगा है न और वो देखो वो जमीन कितनी बड़ी है लेकिन यूहीं बेकार पड़ी है बिना किसी फसल की लगता है किसी अमीर इंसान की है जिसे भगवान ने इतना दिया है कि वो उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं मोना, कभी-कभी जानकारी ना होने की बज़ए से लोगों के पास बहुत कुछ होता है, लेकिन उसका कुछ नहीं कर पाते हो जी जा जी, आप क्या सोच रहे हैं? ने, कुछ खास नहीं, बस एक बार ये गारी ठीक हो जाए, होटल पे जाके आराम करना चाहता हूं अगर वो यहां आ रही है, तो प्लीज उसे पूछो कि अलका होटल यहां से कितनी दूरी पर है, पुछना उसे जी सुनिये, जी यहां से होटल अलका कितनी दूरी पर है? दूर है, गारी से जाना पड़ेगा जी गाड़ी तो है हमारे पास, बिगड़ गई है, मिकनिक ठिक कर रहा है, शायद एक आदे घंटे में ठिक भी हो जाएगी तब तो अच्छी बात है, क्योंकि होटल अलका यहां से तीन चार कोस दूर है आप यही रहती है? हाँ, वो सामने जोपड़ा दिख रहा है ना, वही पर तो यह जमीन आपकी है? हाँ है तो, मगर कुछ ज़्यादा काम की नहीं है काम की नहीं है? असली में बात यह है कि जमीन पर फसल अच्छी नहीं होती ना, बस पेट बढ़ने को मिल जाता है नहीं नहीं, यह बात नहीं है, यहां का मौसम दुसरा है और यहां अलग मौसम होने की वज़े से कोई कास किसम की फसल पैदा हो सकती है वो तो हमें पता नहीं, यहां के लोग जो कुछ काम करते हैं, हम भी वही कर लेते हैं अच्छा तो यह गाड़ी है तुमारी? लो भाईया, गाड़ी बन गई तुमारी, अब लाव पैसे दो यह साब आपके पीछे बइटा है, उनसे पैसे ले लो अच्छा का नाम क्या है? जी ताराबाची, और यह मेरे बच्ची हैं, गोपार अमीनो आओ बच्चा? और तारा भाई, यह है मेरे पती, और यह मेरी छोटी वहन मोना आज तो हम यहाँ से जाएंगे, लेकिन मैं कल फिर आओंगी इस जमीन के बारे में बताने को आपकी गाड़ी ठीक हो गई है? गाड़ी ठीक हो गई? इतने ही जल्दी? अच्छी बात जटा जट 500 रुपया देतो, कर जाएके मक्की रोटी खाओं 500 रुपय? आईसीबी क्या खराबी थी गाड़ी में? वास्पम खराब हो जियो तो? तो उसके 500 रुपया लगते हैं क्या? तो पांच रुपया लागे कहा है? एक काम करो, एक दो सो रुपया रख लो ये लो जेब में पैसा को अने है? और काड़ी चलावा निकले वास्ट तो माल है? चलो चलते हैं बेटे, जराई से उठा ले ना? अब होटल पे जाके आराम करेंगे ये लो अच्छा तारा वई, हम चलते हैं लेकिन मैं कल फिर आओंगी हां? तुम्हे जमेन के बारे में बताओंगी हां? अच्छा ये क्या बात हुई? हम लग छुट्पिया मनाने आया थे ये कि दिन में वापस जा रहे हैं? I'm sorry, मगर क्या करूं? इतना बड़ा बिजनेस जो लेकर बैटा हूं हम? अब अर्जेंट मीटिंग है तो वापस तो जना ही पड़ेगा मुझे? अर्वाई तुम तो मेरी पत्नी हो अच्छी तरह जानती हो इतने सालों से हमारे साथ यही होता आया है नारा जोने की ज़रूरत नहीं चलो मैं प्रामिस करता हूं अगले दस दिन में हम फिर से इसी जगा छुट्टिया मनाने आयेंगे, ओके? ने, मैंने तारा भाय से नई फसल के बारे में बात किय अगा, और मैंने तय किया है। कि उसे सारे डीटेils बताओके. मगर अब वो कैसे करोगी? क्यों इसमें मुश्किल क्या है मैंने बॉटनी में मास्टर्स किया है यहां के क्लाइमेट के बारे में मैं जानती हूँ और इस जमीन पे क्या पैदा हो सकता है ये भी मुझे अच्छे तरह से मालूम है वैसे भी जी जा जी बुलोब बहुत गरीब है हो सकता ऐसा करकर हम उनकी कुछ मदद कर सकते है अच्छा यानि तुम हमारे साथ वापस नहीं चल रही हो हमारे साथ नहीं जी जा जी सिर्फ मेरे साथ अच्छा जी जा जी मैं भी दीदी के साथ रुपना चाहती हूं समझ गया यानि मैं यहां से सिर्फ अकेले वापस जा रहा हूं हम अल्राइट एस यू विश ओके अच्छा मेरा एक काम करोगी क्या काम मुझे मुझे मुंबई से कुछ पासल मंगवाने है ठीक है बिजवा दूंगा मगर क्या मंगवना है नइ वो लिस्ट मैं जाकर समय लिए दूंगी ओल्राइट दे देना बई जो भी मंगवाना है बड़ी लिस्ट बनाखर दे देना तो के मैं भीजवा दूंगा तुम लोग यहां बैटके छुटियां बनाओ और मैं जाओंगा अपने काम के लिए वापस, ओके टीक है एपी मेरा नाम कुल्ट कुमिन पूलानी है तो ऐसे अपना लोग मेरी इस्टावरी रोड़ते उपर है न तो इस्टावरी खरीट करके लेके जाने को लगे तो फिर ऐसे करते करते एक बाय आई वह अपना मेरे साथ में चार-ाइट दिन थी इदर रहिने की वह बंगले पे तो वह धूद्ध खरीट करके लेके जाने की तो उसने एक बार मेरे कुछ चा बूली मैं तुमारे को एक ऐगे चोटे-चोटे से रव बड़े हो गए हlv एक बिसकी मैट्रिक हो गई और एक बच्छा इस् slop पड़ाकि उच्चे में वह काम करके मैं बचों को दोनों वक्ची चुश्कों पडाई इस ilb अपना खुझ श्रों थिर बच्चे लोग असती मछीन अलागे भेजरू श्रूरू कि फिर बागी आप मेरा नाम नहीं तो जो प्राइब निकाल दिये और बागी जाका नाम लगा दिये पिर पब्लिक सब बच्चे लोगों पेचा नेको ने को डहीं मेरे इस तो चार खुर्ची रखे जो है आइसक्रीम जो भाई नहीं मेरों को बताया था ना वहीं में बनाने की हारी, नमस्तिया जा ना मैंने कहा था ना मैं मिलने आउंगी लो आ गई बहुत अच्छा ना मुझे बाते करने हैं सी बच्छों के लिए के बाद चले दिए तारा बै, मैं जानती हूँ, तुम्हें इतनी आसानी से यसे अब यकिन नहीं होगा लेकिन यहां का मौसम, जलवायू और इस खेट की जमीन लेकर मैं तुमसे कह रहे हूं सब लेकिन आपको यह सब कैसे मालो यहां का जो इलाका है, वो पहाड़ी इलाका है और यहां इस तरह से खेती हो सकती है, जिसमें पानी के ठहराओ की ज़रुवत नहीं होती जैसे गाजर है, मूली है, बैंगन है, स्ट्रॉबरी है बेरी? वो काटे वाला? वो यहां कैसे लगेगा जी? नहीं नहीं, आप समझें नहीं, स्ट्रॉबरी के बहुत छोटे छोटे पौधे होते हैं पहले उसमें सपेद फिलर के फूल आते हैं, फिर हरे रंग के फल आते हैं और जब वो फल पक चाते हैं, तो वो लाल रंग के होते हैं और उसे हम स्ट्रॉबरी कहते हैं उससे हम जैम, जेली, पल्प, आइस्क्रीम, सब कुछ बना सकते हैं, और ये सब बना के आप बाजार में बेश लीजे और आपके आम दोने शरो, लेकिन इस बंजार जमिम पर ये सब पौधी लगेंगे, हाँ बिलकुल हो सकता है, लेकिन इसके लिए थोड़ी मेहनत करने हमारे पास भी दूसरे बच्चों की दरा किताबे और पैंसिल हो, यहां कर आज पास कोई स्कूल नहीं है, हाँ यहां है, एक अच्छा सा बढ़ा सा स्कूल हो, दीदी वहां पढ़ने के लिए भूत तो अशा लगता है, हमारे पास पैसा नहीं है, क्या हमें पढ़ाएंगी जरूर, लेकिन अगा तुम्हारा दिन चाहा तो, अब हम भी पढ़ेंगे, हमारे पास भी किताबोगी, हमारे पास भी स्लेट और चाख होंगे, मीना गोंपाल, आरे दीदी आप, यहां, तुम्हां घर के अंदर क्या कर रहे थे, हम गोटियां खेल रहे थे, आज से तुम् कहां चला दिदी, पेड के नीचे, पेड के नीचे क्यों दिदी, हम घर में नहीं पढ़ सकते, घर में, पढ़ा ही तो बिल्कुल नहीं सकती, इतना काम रहता है, चलो चलो, अच्छा चलो दिदी मैं श्लेट लग रहा था हूं, हां चला दिदी जा कि हां चलो परका जोड़ा नीचे बेठो लग जाएगी अच्छा अगर मैं तुम्हें पढ़ना सिखाओ तो तुम मुझे अपनी खेती बाड़ी के बारे में बताओगे ठीक है दिदी तो पहले ये बताओ यहां कौन-कौन जी फसलोग तो यहां गाजर, मूली, ककड़ी दिदी मकई भी आँक अच्छा तो सबसे पहले हम मकई लिखना सिखें लेए ठीक है देखो यह दिदी बेखो यह तो गलत हो यह दिदी भी मैं लिखती हुँ यह देखें यह भी कराता है तो अब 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 अच्छा दो यह हुआ माँ आ को को और इव एसे लिखेंसे पॉल्हे जी आँचिंच तो मैं लेखो भाड बुछा यह दौता माँ मुटत है वेरीगोड अब तुम निखोगे है कि आदे करें कि अच्छा मुझी ये बता तो अब कबर कैसे होगाते हो हम घंगी के जय दोटाम में उसे बोते हैं सावन में त्यार हो जाती है हम दूले भी जुलते हैं और मकर भी खाते हैं अब भी खाते हैं ना दीदी प्रटाओंगे तुनोगे ना हाँ चलो अ हुआ है हुआ है है हुआ है है पुना इस तरह की पॉसिबिलिटीज तो देश की छोटी-छोडी जगह में होती है ऐसे बहुत सरी जमीने होती है जो लोग बेकार सबजकर छोड़ देते हैं लेकिन हम फुन जमीनों को मौसम और वात करना परता है ऐसा करके ना ही हम उनके आर्थिक सिती अच्छी कर पाते हैं बलकि उस जमीन पर भी न्याय कर पाते हैं जो लोगों ने बेकार समझकर छोड़ दिले हैं जो आप पे गर्भ है लिए हम ब्रॉली प्लाओर अफियो सच मुच मैं वापस जाकर अपना एक ग्रू सब्सक्राइब मेरे मुंबई से आपके साथ यहांने के बाद जिन्दगी को जीने के नहीं दिशा मिल गए है सच मुझ किसी को खुशी देख तो कितनी खुशी मिलती है उसका अंदाजा मुझे आज लगा I'm proud of you, I'm proud that you're my sister. I love you. I'm proud of you too. I love you too. अच्छा तो आप पढ़ाई बैंद मैंने कल तुम लोग से वादा क्या था ना कि मैं तिन अपने शेहर के वारहन बताऊंगी हाँ देखो मीना गुपाल वहां में स्कूल चार साल की उंदे से जाना पड़ता है कि वहां हर स्कूल लज़्दीक होता है और सभी लोग चाते ह पढ़ा बच्चों को पढ़ाा लिखाकर बड़ा इंसान बनाओं वहां हमारे खेलने की जगफ और समय में सब्सक् líन मिशिएक होता है हम कभी भी कही भी नहीं खेल सकते और हमें सडक की बाइओ उते क्राकर ना परता कियो है था डॉक्टर, टीचर, इंजिनर, या फिर पाइलेट, मेरा मतलब है जहाज का दाइवर, मगर दीदी, गाव में रेकर ये सब तो हम नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते, अगर हमें कुछ बनना है, तो हमें सची महनत अलगन की जरूरत है, ठीक है दीदी, मगर इसके लिए तो पाइसा लगता होगा, वो तो है, लेकिन जैसा कि मैंने अभी कहा, कि हमें जादा महनत की जरूरत है, तुम या खेती बारी में काम करते हो, उसमें जादा महनत करकर तुम लिए अनाज की पैदावार बढ़ा सकते हो, और अगर पैदावार अपनी जरूरत से जादा हो तो अभी इधर ही होता है, तो वो जहार मंगाने का, फिर वो जमीन सिधा करके लेके, जहार लगाने का, खाद भी दाल के, फिर अड़ाई डाई महिने से इस्टावरी आता है, फिर वो इस्टावरी निकलने के बाद में इस्टावरी का इस्क्रीम बनाने की, दंडिया ना वो यक्ति उसके ऐसकी मौनी हलो हलो मैड़ा मैरे शरपसन से बोला हूं आपसे कोई तारा भाई मिलने आएगे क्या आपके रूमे भेतु हाँ हाँ तारा भाई को मैने भुलाय था उन्हें उपर बेज दीजी जी जी अच्छा तारा भाई या दे रहा है दुस्यक्त नमस्ति मेंसाँ सारा भाई आप बैठो यहां क्यों बेठियो उपर बैठो इसमें साब यहीं जीवाइब बादर में कैसे बैठ सकती हैं, कैसे बाते करें आओ बैठो, आओ बैठो तारा बैठो, पीना गोपाल नहीं है, लोग इसको गए है देखो तारा बैठ, मैंने तुम्हें सारी बाते समझाई है, याद है कि नहीं? अगर तुम इन पर अमल करोगी, तो जिन्दगी में खूब तरक्की करोगी मैं अभी बंबई जाकर तुम्हारे लिए आइस्क्रीम बनाने की मशीन भिजवा दूँगी तुम स्ट्राबरी आइस्क्रीम बनाना, उसे बाजार में बेचना, उससे तुम्हारे आर्स्तिक सिस्ती बहुत अच्छी हो जाएगी लेकिन एक बात याद रखना, बच्चों को पढ़ाना, उनकी पढ़ाई बन मत करना क्योंकि जिन्दगी में पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी होता है इससे बच्चों की जिन्दगी बन जाएगी और तुम्हें खुश रहोगी और अगली बार जब मैं यहां आउंगी, तो मैं खुब सारी स्ट्राबरी आइस्क्रीम खाऊंगी स्ट्राबरी एक जाना माना फल का पौधा है गर्मियों के समय धावक लताएं मौलिक पौधे से निकल कर उसके सीरे पर अपनी जगा बनाते हैं और एक नय पौधे का निर्मान करते हैं पत्जड के समय इनी पौधों के सीरे में नए अंकुर फूटते हैं ये अंकुर विक्सित होकर कलियों का रूप धारन कर लेते हैं और अगले वसल्त रित्व तक फूलों और बेरियों में परिवर्थित हो जाते हैं इस तरह के आठ पौधे आठ इंच की दूरी पर रखे जाते हैं पौधा जितना बड़ा होता जाता है उतनी ही बढ़िया उसकी उपज होती हैं पौधों की लताओं का कलम करने से एवं उनका अच्छे और परियाप खाद्य और पानी से पालन पूशन करने से उनके विकास में भरपूर सहायता मिलती हैं स्ट्रॉबरी के पौधे बहुत सक्त नहीं होती और तापमान के उतार चड़ा को सहन करने में असमर्थ होती हैं ये बहुत कम तापमान में बुरी तरह शतिग्रस्त भी हो सकते हैं यही बज़े हैं इन पौधों को तापमान के 15 डिग्रीज फैरनाइट तक गिरने से पहले ही धांग के पुवालों या भूसे से अच्छी तरह ढख देना चाहिए स्ट्रॉबरी के कई किस्म होते हैं उनमें से कुछ के मुकुल दाने बहुत ही उचे तापमान में आकार लेते हैं सबसे उंदा किस्म के पौधें जिसको सैपलिंग्स भी कहते हैं को ही उपचाना चाहिए यह पौधे नस्रीज में उपलब्ध है और यह मैं तुम्हें भीज देंगी करी यह बड़ाई तुम्हें यह यह रही तुम्हें कि अब तुछ अब लेंगे ते लिए अपलाड़ के लादीजिये अच्छा अच्छा सुलिये कुछ साल पहले में आई थी तो ये जम्मीन पूरी बंजर थी और यहां मेरे मुलाकात एक उरत से हुए आप जानते हैं वह उरत का हैं? मैंने उन्हें स्ट्राबरी के बारे में बहुत कुछ बताया था उनके दो बच्चे हैं और उनका नाम थारा बै है थारा बै? मैं उनके लिए स्ट्राबरी आइस्क्रीम लेकर आ रहे हूँ नेचे में साब स्ट्राबरी आइस्क्रीम अरे आप? में साब आप अरे तारवाई बैठो बैठो नेचे में साब में साब आपके सुजाओने तो मेरी तक्दीर बदल दी जो बंजर जब इन दो वक की रोटी नहीं जुटा पाती थी हाँ सोना होगल रहे है में साब तो क्या ये दुकान और फैक्ट्री आपकी है? हाँ में साब भस आपके दुआओं का असर है नहीं ये तो अपनी महनत और लगन का फल है अच्छा बता यहां और कया-कया मिलता है इस्ट्रावेरी बिद क्रीम इस्पेशल जूथ, मिल्कशेक, पल्फ आइस्क्रीम बनाती हूँ, स्टॉबरी क्रीम बनाती हूँ, मिल्शेक बनाती हूँ, पीवर जूस बनाती हूँ, फिर चॉकलेट आइस्क्रीम, रोज का आइस्क्रीम बनाती हूँ, स्पेशल, मखें पेटी, पीजा, यह सब मिलता है में साब यहाँ पर, अरे वाँ, आप तो इंग्लिश भी बोल लेती हैं। मैं सिम बोलती नहीं में साब। ये सब मैं खुद बना मिलेती हूँ। आप जैसे ग्रहक जो शहर से आते हैं ना। उन से सुन सुन कर सीख लिया है मैंने। अरे वाग। यहाँ बहुत भीड़ भी है। एक बार जो आदमियां पर खाकर जाता है वो दूसरे लोगों को बताता है। और वो सब भी यही बनाते हैं। दीजे ना में साब, खाइए, खाइए। बहुत कुछ दीजे में साब। बहुत अच्छा लगा। बहुत तरक्की करो। बस में साब, बस आपकी दुआ है। बहुत अच्छा है। और बताएए में साब क्या लेंगे। और कुछ ही। और आज भी कुलसुम युनस मुलानी जानी की ताराबाई अपने स्ट्राबेरी के बागीचे वाले होटल में आपका स्वागत करने के लिए मिलेंगी। मगर आपको जाना होगा महावलेशवर हाइवेपर। बागीचे और स्टावरीविश क्रीम मेरे नामुति तरिक्वेशिप भी सब्सक्राइननियों जब्सक्रा leveraging के सब्सक्राइब करना डश्यूं। होती है एक सही दिशाकी और आर्थिक पदद की अगर आदमी प्रैत्नशील हो तो उसे कुछ भी हासिल करना मुश्किल नहीं होता मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे इस छोटे से सुझाव से इतना बड़ा चमतकार होगा अगर आप अपने देश की सेवा करना चाहते हैं तो जरूर किसी जरूरतमत इंसान की मदद कीजिए जैसे मैंने ताराबाई की मदद की ताराबाई ने किसी और इंसान की उस इंसान ने किसी और इंसान की और अगर हमारी ये चेंज चलती रहे तो हमारा देश जरूर तरक्की करेगा बाघिनी बनकर घूम रही है शक्ति स्वरूपा है नारी बाघिनी की ले नहाड सुनकर कंपित है दुनिया सारी